Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम Rajat है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल ब्रांचेस। हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है Higher Order Linear Differential Equations। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, the solution of the differential equation double differentiation of y with respect to t two d y by d t plus y is equal to zero. Initial condition y zero और वाई डैश जीरो वन है, ठीक है। तो सबसे पहले वाई जीरो और वन कहाँ कहाँ पे आ रहा है, बी और डी में आ रहा है ना। टी जीरो पुट कर देंगे तो ए और सी में टू आ रहा है, ठीक है। तो इसका जो सोल्यूशन है देखो, d square plus two d plus one equal to zero, d plus one का whole square is equal to zero and d is equal to minus one. Repeated pole minus one पे, तो वाई आना चाहिए a plus b t e की पावर माइनस टी, ठीक है। ई की पावर माइनस टी वो बी में ही ऑप्शन में है ना, तो बस ऑप्शन बी आ जाएगा। बाकी चलो हम अप्लाई कर लेते हैं और वाई डैश भी निकाल लेते हैं। आ जाएगा a plus b t e की पावर माइनस टी का डेरिवेटिव ई की पावर माइनस टी और minus one plus a plus b t का डेरिवेटिव आएगा बी ई की पावर माइनस टी, ठीक है। पहले हम पुट करते हैं y zero is equal to one, y zero is equal to one, it means a is equal to one आ जाएगा। फिर y dash zero is equal to one, तो ये आएगा minus a plus b is equal to one, तो b is equal to one plus a यानी one plus one is equal to two, ठीक है। तो वाई आ गया a plus b t e की पावर माइनस टी, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन दी है, एक्स जीरो पे वैल्यू दी है, वन पे दी है, ई की वैल्यू दी है two point seven one eight, ठीक है। एग्जाम में यही वैल्यू यूज करनी है। The value of x of two, देखो ये क्या है, d square plus three d plus two is equal to zero, d plus one d plus two equal to zero, d is equal to minus one minus two, ठीक है। तो जो हमारा एक्स टी आ जाएगा वो आएगा ए ई की power minus t plus b e की पावर माइनस टू टी, ठीक है। और दो इक्वेशन हमारे पास एक्स जीरो और x one, x zero is equal to twenty है, it means a plus b is equal to twenty आ जाएगा, एंड ए की वैल्यू पुट कर देते हैं twenty minus b, second equation में काम आएगी।
ठीक है, फिर एक्स वन जो है वो टेन बाई ई के इक्वल है। ठीक है, तो एक्स वन क्या आएगा, ए ई की पावर माइनस वन यानी कि by E plus B divide by E square, ये आएगा टेन बाई ई। तो ई तो कैंसिल हो जाएगा एक, तो हमारा बचेगा A plus B by E is equal to ten. ठीक है, ए की वैल्यू है twenty minus B plus B by E is equal to ten. Ten आके इधर आके माइनस हो गया, बी माइनस बी बाई उधर चला गया टेन, ये आएगा बी कॉमन निकाल लिया हमने तो E minus one by E, तो बी की वैल्यू आ गई ten E by E minus one. ठीक है, अब या तो यहाँ पे वैल्यू निकालो या बिल्कुल एंड में वैल्यू पुट कर देंगे ई की। और ए की वैल्यू क्या आ गई, ए आ गया ट्वेंटी माइनस बी यानी कि twenty minus ten E by E minus one. ठीक है, यह जगह twenty, twenty E minus twenty minus ten E यानी कि ten E minus twenty divide by E minus one. ठीक है, ये बी की वैल्यू, ए की वैल्यू आ गई। अब हमें किसकी वैल्यू चाहिए, हमें चाहिए एक्स टू की वैल्यू। एक्स ऑफ टू किसके इक्वल आएगा, टी की वैल्यू टू पुट करेंगे तो ई की पावर माइनस टू यानी कि A by T E square plus B by E की पावर फोर। ठीक है, तो वैल्यूज पुट कर देते हैं, तो टेन ई, टेन ई, ए की वैल्यू आ गई ten E minus twenty divided by E square तो था ही ई माइनस वन। ठीक है, प्लस बी की वैल्यू है ten E divided by E की पावर फोर है, ई माइनस वन है। ठीक है, तो एक तो ये कैंसिल हो गया ई, और इसका डिनोमिनेटर अगर हम लेंगे ई की power three E minus one, यह आ जाएगा ten E square minus twenty E plus ten. ठीक है, तो ये आना चाहिए इसका, और इसका हम निकाल सकते हैं ten E square minus twenty E plus ten divided by E cube divided by E minus one. इसका जो आंसर आया है zero point eight five five four. ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन थोड़े कह सकते हैं कि एग्जाम में चैलेंजिंग होते हैं क्योंकि न्यूमेरिकल आंसर टाइप है, तो ऐसा कुछ आंसर आता है हमें थोड़ी श्योरिटी नहीं होती, ठीक है, कि यार सही है कि नहीं। थोड़ा इंटीजर टाइप आते हैं हमें अंदर लगता है कि हाँ सही है। ठीक है, तो बस इसमें एक्यूरेसी का ही खेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है solution of the ordinary equation.
And such that y zero और वाई वन की वैल्यू दी है। देखो सबसे पहले तो इसको हम सी एफ निकाल लेते हैं इसका, d square plus five d six is equal to zero, यहाँ पे रूट बनेंगे टू और three, d plus two d plus three, तो इसके रूट्स आ गए माइनस टू और माइनस थ्री, ठीक है। तो जो y आ जाएगा वो आएगा a e की power minus two t plus b e की पावर माइनस थ्री टी, ठीक है। हमें दिया y zero पे value, y zero is equal to two, तो y zero आ गया a plus b is equal to two, ठीक है। और वाई वन जो दिया हमें वो दिया minus one minus three e by e cube. इसमें ध्यान रखो माइनस ना वन के आसपास नहीं दिया, माइनस कॉमन दिया, ठीक है, इस तरीके से मान के चलो। तो वाई वन क्या है, ए बाय ई स्क्वायर आ जाएगा plus b by e cube आ जाएगा। ये बेसिकली है minus one plus three e divided by e cube, ठीक है। तो इसका एलसीएम लेंगे e cube a e plus b is equal to minus one plus three e, ठीक है। ये दोनों कैंसिल हो गए। अब कंपैरिजन करेंगे, देखो यहाँ राइट लेफ्ट हैंड साइड में ए ई है, राइट हैंड साइड में थ्री ई है। ए की वैल्यू कितनी आ गई थ्री और बी की वैल्यू आ गई माइनस वन। तो चेक कर लो ए प्लस बी टू के इक्वल है ना, इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है, तो यही वैल्यू आ गई। और हमें चाहिए d y by d t, d y by d t क्या आ जाएगा, माइनस टू ए ई की power minus two t minus three b e की पावर माइनस थ्री टी, और इसकी वैल्यू कहाँ पे, t is equal to zero पे, तो आएगी minus two a minus three b, minus two a यानी कि minus six minus three b, b की वैल्यू माइनस वन तो प्लस थ्री, आंसर आएगा माइनस थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है solution of x square y double dash x y dash minus y is equal to zero. ये क्या है, कॉशी यूलर डिफरेंशियल इक्वेशन है। इसमें हम क्या करेंगे भाई, एक्स को हम ई की पावर टी पुट करते हैं, टी जो होता है लॉग एक्स, और x square y double dash को हम d into d minus one put करेंगे, प्लस इसको डी, इसको constant is equal to zero, तो d square minus d plus d minus one equal to zero, तो d square minus one equal to zero, d is equal to plus minus one, ठीक है। तो जो y आ जाएगा वो आएगा सी वन ई की power t plus c two e की पावर माइनस टी, और ई की पावर टी किसके इक्वल होता है एक्स के, तो ई की पावर माइनस टी एक्स की पावर माइनस वन के, यानी कि वन बाय एक्स, ठीक है, option C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, function y t such that y zero is equal to one, y one is equal to e की power minus one is the solution of the differential equation given by y two की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये क्या है, d square plus two d plus one equal to zero. देखो सिमिलर क्वेश्चन आ रहा है, डी प्लस वन का होल स्क्वायर है इक्वल टू जीरो, डी की value minus one minus one है, तो वाई जो आएगा वो a plus b t e की पावर माइनस टी, ठीक है। तो सबसे पहले वाई जीरो, वाई जीरो यानी कि ए की वैल्यू वन आ गई, और वाई वन, वाई वन यानी ए प्लस बी ई की पावर माइनस वन किसके इक्वल है, थ्री ई की पावर माइनस वन, तो ये कैंसिल हो गया। ए प्लस बी क्या है, थ्री के इक्वल है, बी किसके इक्वल आ गया, ए वन है तो बी आ गया टू के इक्वल, और हमारा जो वाई आ गया वो आ गया one plus two t e की पावर माइनस टी, और वाई टू टी की वैल्यू टू पुट करेंगे तो one plus two into two four e की power minus two five e की पावर माइनस टू, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है। तो इसी तरीके से पांच क्वेश्चन हमारे खत्म होते हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, और वीडियोस कुछ सीखा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.